हेलो नमस्कार, सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है bsc pro classes में। और प्यारे बच्चों, बीएससी पार्ट थर्ड वाले बच्चों के लिए हम लेके आ गए हैं आज की एक महत्वपूर्ण वीडियो। इस वीडियो में हम बात करेंगे बीएससी पार्ट थर्ड वाले बच्चों के लिए very very most important question exam 2024, वो भी Quantum Physics का। क्योंकि राजस्थान सिटी के अंतर्गत जो सबसे पहला पेपर है थर्ड ईयर वालों का, वो है फिजिक्स के Quantum Physics का पेपर। तो आज की इस वीडियो में चार से पांच क्वेश्चन हम ऐसे बात करेंगे जो एग्जाम में आपके जरूर आने वाले हैं। जी हाँ प्यारे बच्चों, और इसी के साथ में हम ये भी बात करेंगे कि Quantum Physics के पेपर में एक्चुअली में तैयारी कैसे करनी चाहिए ताकि हम एक दो दिन में पास हो जाएं। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं और सोच रहे हैं कि सर मैंने पूरी साल से कुछ नहीं पढ़ा और मेरे पास दो ही दिन का टाइम है, अब मैं कैसे पढ़ूं, कैसे इस पेपर को क्लियर करूं, बिल्कुल कॉन्फिडेंस नहीं है। तो उन बच्चों के लिए भी मैंने काफी सारी बातें बताई हैं, वीडियो को एंड तक देखना जरूर। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आइए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी दे देता हूं कि कौन-कौन से सवाल आपको बिल्कुल नहीं छोड़ के जाने हैं, इनको तो किसी भी कंडीशन में आपको रट के जाना है। मैंने पर्टिकुलर यूट्यूब वाले बच्चों के लिए जो कि मैंने फ्री कंटेंट डाला है उसमें आपको मैंने चार क्वेश्चन पिक करे हैं हर एक यूनिट से। देखिएगा एक बार, सबसे पहली यूनिट में से बात करते हैं एरेनफेस्ट की प्रमेय। ये प्रमेय बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में लाइन लगाकर आती है, आप इस पर आंख बंद करके विश्वास कर सकते हो। देखो ये हमारी तरफ से आइडिया लगाया जा रहा है कि ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर से जरूर आएगा। इसी के साथ में अब यहां पर बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं कि सर क्या चार क्वेश्चन पढ़कर हम अपने एग्जाम को क्लियर कर लेंगे। देखो बेटा, चार क्वेश्चन से आपको खुद को पता है कि इतना काम नहीं हो पाएगा, बट फिर भी जो हमारी तरफ से एक आइडिया है, एक अनुमान है, वो हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। और यहां पर मैं एक सिंपल सी बात बोलना चाहूंगा कि जो भी बच्चे जिनको लगता है कि यार Quantum Physics में मेरी तैयारी बिल्कुल भी नहीं है, मेरे पास अभी दो दिन का ही समय बाकी है, तो भैया अपने bsc pro classes के ऊपर जो रिवीजन बैच हमने लॉन्च किया था वो आपका इंतजार कर रहा है। लगभग पांच हजार से ज्यादा बच्चे उस रिवीजन बैच को अब तक ले चुके हैं और विश्वास दिखा चुके हैं और वो अपनी तैयारी कर चुके हैं। और आपके पास में दो दिन का समय है, मैं गारंटी दे सकता हूं कि वहां पर जो आपको रिवीजन लेक्चर्स प्रोवाइड करवा रखे हैं, वहां पर आपको जो पीडीएफ प्रोवाइड करवा रखी है, और साथ-साथ में यहां पे तो क्या है कि एक-एक यूनिट के आपको एक-एक सवाल मैं बता रहा हूं, बट एप्लीकेशन के ऊपर पर्टिकुलर एक यूनिट के आपको लगभग आठ से दस सवाल इंपॉर्टेंट मिल जाएंगे। वहां पर, वहां पर हमने दे रखे हैं बच्चों को कि ये दस सवाल हैं, इनसे बाहर आपका पेपर नहीं जाएगा, तैयारी आराम से कर सकते हो। और मैं उन रिवीजन क्लासेस के माध्यम से इतनी गारंटी ले सकता हूं कि मात्र दो दिन के अंतर्गत पढ़कर भी आप आराम से एक से दो यूनिट तैयार कर लोगे और क्वांटम पेपर को फाड़ के आ सकते हो। अगर आपने अभी तक भी नहीं पढ़ा है तो।
तो इंतजार किस बात का है, फटाफट अपने रिवीजन बैच को ज्वाइन कीजिए। किसी प्रकार की समस्या है तो हमारे पास कॉल कीजिए। आइए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। अब यहाँ पर एरन फेस्ट की प्रमेय यूनिट नंबर फर्स्ट में काफी इंपॉर्टेंट है, बट इसके साथ साथ में यहाँ पर अपन बात करते हैं अगले चैप्टर में, तो ईस्टर्न गर्लिक प्रयोग की व्याख्या कीजिए। ये जो टॉपिक है ना आपका, ये आपका यूनिट नंबर फोर्थ के अंतर्गत है। ईस्टर्न गर्लिक प्रयोग ये काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, छोड़ के मत जाना। जिन्होंने अपना रिवीजन बैच ले रखा है नहीं ले रखा है, मैं सभी से बोल रहा हूं कि इस क्वेश्चन को छोड़ के मत जाना, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये यूनिट नंबर फोर्थ से है। उसके बाद में हम बात करते हैं अगला सवाल की, तो वो है अपने पास किसी परिमित गहराई के विभव कूप में स्थित कण के लिए ऊर्जा आइगेन ऊर्जा आइगेन फलन ज्ञात कीजिए। मतलब एक तरीके से देखा जाए तो यहां पर जो विभव कूप है, पोटेंशियल वेल मेरे पास में है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो समझदार बच्चे हो, अगर आपने पूरा चैप्टर पढ़ा भी होगा तो आपको पता होगा कि जो पोटेंशियल वेल है और पोटेंशियल स्टेप है वो लगभग आपके सिमिलर डेरिवेशन है। तो दो तीन जो डेरिवेशन आपके होते हैं ना वो सिमिलर सिमिलर से हैं। खासकर मैं क्वांटम की नोट नंबर सेकंड और थर्ड की बात करूं, मैं कहता रहा हूं कि रिवीजन क्लासेज में हर एक यूनिट की आपको दो दो तीन तीन क्लास देखने को मिलेंगी। अब तीन क्लास को देखने में कितना टाइम लगाओगे आप? मुश्किल से चार घंटे पांच घंटे। तो चार घंटे में अगर आपकी एक यूनिट तैयार हो रही है और आपने पूरी साल से कुछ भी नहीं पढ़ा तो बताओ कितना बेनिफिट है। मतलब आपका ये बैच जो है ना, ये आपके पेपर बचा सकता है, आपके समय को बचा सकता है। अब डिपेंड करता है कि आप डिसीजन क्या लेते हो, ठीक है। हाँ भाई, सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाने का काम हमारा है। तो यहां पर विभव कूप जो है ना, वो आप यहां पर जरूर पढ़ के जाना, पोटेंशियल वेल, मतलब पोटेंशियल वेल को आप पूरा ही पढ़ लेना। आइगेन मान आइगेन फलन तो है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बट इसके अलावा भी पोटेंशियल वेल काफी बड़ा है, उसमें काफी सारी चीजें और निकालनी पड़ती हैं, तो वो भी आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। मेरे कहने का मतलब है कि पोटेंशियल वेल आपको पढ़ के जाना है। उसके बाद में हमारे पास में एक सवाल और आता है, वो है हमारे पास यूनिट नंबर सेकंड से। यूनिट नंबर सेकंड में सवाल है थ्री डी बॉक्स, त्रिविमीय विभव बॉक्स में, ठीक है, वहद कण की गति हेतु श्रोडिंगर समीकरण ज्ञात कीजिए और इसके हल प्राप्त कीजिए। ठीक है, write the Schrodinger equation and its solution for a particle in three D box. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और यहां पर मैं आप सभी बच्चों को बता देता हूं कि जितने भी ये क्वेश्चंस की पीडीएफ है ना, ये मैं टेलीग्राम चैनल पर अपलोड करता हूं, तो सारे बच्चे अपने BSc pro classes टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लो। और जिसको रिवीजन बैच चाहिए, टाइम बचाना है, अपने समय को बचाना है, पूरी साल भर बचानी है ना, तो हमारे पास कॉल कर लीजिए और BSc pro classes एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। हर प्रॉब्लम के लिए हम आपके साथ खड़े हुए हैं, हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हमारे पास में है। आप हमारे पास कॉल करिए और कोई दिक्कत है तो आपकी प्रॉब्लम बताइए, हम आपके लिए सॉल्यूशन के लिए खड़े हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे, जय श्री कृष्णा भैया, टेक केयर।